चलिए, हाँ तो बच्चों अब आप इसको नोट डाउन कर लिए होंगे बोर्ड पे जो लिखा हुआ है। अब मैं आपको Diffraction एंड ब्रैग्स इक्वेशन पढ़ाऊंगा, Solid state का topic diffraction. Diffraction of EMT wave, electromagnetic wave. Electromagnetic wave जिसको मैं पहले ही आपको पढ़ा चुका हूँ, पहले एटॉमिक स्ट्रक्चर वगैरह में। तो EMT मतलब electromagnetic wave. What is the meaning of EMT? Electromagnetic wave. Electromagnetic wave transverse format में चलती है and it is the combined effect of electrical and magnetic field. Electrical and magnetic field. अब जो है ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव ट्रांसवर्स फॉर्मेट में चलती है, यानी crest and trough, crest and trough, crest and trough बनाते हुए चलती है, और दो लगातार क्रेस्ट के बीच के डिस्टेंस को वेवलेंथ लैम्डा कहते हैं। और EMT वेव जो होती है वो वेलोसिटी ऑफ लाइट से चलती है। हाँ, वेलोसिटी ऑफ लाइट से चलती है। कौन? EMT wave. और EMT वेव की दो कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं, frequency and wavelength. It is frequency and it is wavelength. तो फ्रीक्वेंसी एंड वेवलेंथ इसकी कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं, और इन दोनों का प्रोडक्ट जो होता है वो वेलोसिटी ऑफ लाइट के बराबर होता है। C is the velocity of light, C is the velocity of light होता है। तो frequency into wavelength is equal to velocity of light. तो nu frequency is equal to C upon lambda, velocity of light upon wavelength. ठीक है, अब वेवलेंथ हो गया दो लगातार क्रेस्ट के बीच का डिस्टेंस या दो लगातार ट्रफ के बीच का डिस्टेंस को भी आप वेवलेंथ कह सकते हो, इसे भी आप चाहो तो वेवलेंथ कह सकते हो। और ये EMT वेव है, और मीन पोजीशन से हाईएस्ट जो डिस्प्लेसमेंट है जो वेव का, उसको हम लोग एम्पलीट्यूड कहते हैं। दिस इज योर एम्पलीट्यूड। ठीक है, तो ये EMT वेव हुई। EMT वेव पहले भी बता चुके हैं बहुत डीपली, सिर्फ EMT वेव का थोड़ा सा यहाँ यूज था कि जो हम लोग Diffraction कराते हैं वो मोनोक्रोमैटिक EMT वेव ही रहती है, यानी एक्सरे रहती है। और x-ray is a type of monochromatic, x-ray is a type of EMT wave. Okay, Now we are going to see, अगर मान लीजिए कि दो वेव्स आप ले लेते हैं coming from two different sources, दो अलग-अलग स्रोत से, दो अलग-अलग जगह से, दो अलग-अलग बल्ब से, दो अलग-अलग लाइट के प्रोड्यूस करने वाली जगह से दो लाइट आ रही हैं, दो लाइट आ रही हैं, ओके। तो दो लाइट जब आएंगी सोर्सेज हैविंग सेम वेवलेंथ, लेकिन दोनों लाइट के वेवलेंथ क्या हैं, दोनों लाइट का वेवलेंथ सेम है और एम्पलीट्यूड सेम है। दो जगह से EMT wave आ रही है, इलेक्ट्रिक लाइट भी EMT wave है, तो दो जगह से अगर EMT wave आ रही है तो EMT wave जब दो जगह से आती है, ठीक है, और दोनों का वेवलेंथ एंड एम्पलीट्यूड इक्वल है, तो वो दोनों एक दूसरे पर कॉन्साइड करती हैं, और कॉन्साइड उनके करने का तरीका दो तरह का होता है। उनके कॉन्साइड करने का तरीका दो तरह का होता है, ठीक है। जैसे आप थोड़ा ऐसे देखें, मान लीजिए कि जो है किसी स्रोत से, किसी सोर्स से एक लाइट आ रही है इस तरह से, ठीक है, और किसी दूसरे सोर्स से एक लाइट जो है आ रही है और जो इसी पर चलने लगी। इसी तरह जिस उसका भी वेवलेंथ सेम है, दूसरा लाइट डॉटेड लाइट लाइन, अ, दूसरा जो है वेव जो है EMT wave वो डॉटेड है और पहला सॉलिड लाइन है। तो डॉटेड और सॉलिड लाइन दोनों का वेवलेंथ सेम है, दोनों का एम्पलीट्यूड सेम है और दोनों साथ-साथ चलने लगी। मान लीजिए यहाँ से साथ हुई, कोई ज़रूरी नहीं है कि शुरू से ही साथ हो, यहाँ से दूसरी एक वेव आई जो यहाँ आके मिली और इसका वेवलेंथ और एम्पलीट्यूड बराबर है और एकदम सेम टू सेम इसी पर चल रही है। तो भैया यहाँ दो वेव ना सट गई, तो इसका एम्पलीट्यूड और उसका भी एम्पलीट्यूड, तो दो दो का तो एम्पलीट्यूड जुड़ गया ना, तो इसका रिजल्टेंट जो वेव होगी वो उसका एम्पलीट्यूड बड़ा हो जाएगा। रिजल्टेंट दोनों का मिक्सचर का रिजल्टेंट, ठीक है, तो रिजल्टेंट का एम्पलीट्यूड दोनों के एम्पलीट्यूड के सम हो जाएगा और इसे कहते हैं EMT wave का इंटरफेरेंस।
तो दोनों अगर सेम टू सेम मैच कर जाएगी, जैसे एक वेव का मैक्सिमा, मैक्सिमा मतलब क्रेस्ट और ये मिनिमा, दूसरे वेव का भी इसी पर आ जाए, दूसरा वेव भी इसी पर मैक्सिमा उसका आ जाए और इसी पर उसका मिनिमा आ जाए। देख रहे हैं ना, देखते रहिएगा बोर्ड पे, देखिएगा तभी ये समझ में आएगा। पहला वेव ऐसे गई और दूसरी वेव जो आई ना तो उसका भी ये, ये मैक्सिमा है पहली वेव का, दूसरी वेव का भी मैक्सिमा अगर यही है और दूसरी वेव का भी मिनिमा अगर यही है, तो दोनों वेव एक दूसरे को रीइंफोर्स करती हैं, यानी एक दूसरे को ताकत देती हैं, एक दूसरे को जोड़ती हैं, एक दूसरे में ऐड होती हैं, एक दूसरे का ताकत बढ़ाती हैं, और इसीलिए इसको कहते हैं constructive interference. इसको क्या कहते हैं? constructive interference कहा जाता है। देखिए यहाँ लिखा हुआ है same amplitude reinforce each other. Reinforce मतलब एक दूसरे को ताकत देती हैं, यानी दोनों एक दूसरे के ट्यूनिंग मिला ली हैं, दोनों का एक दूसरे से ट्यूनिंग मिल गया है। जैसे आपकी सोच की ही सोच का अगर आपका दोस्त हो जाए तो दोनों के मिलने पर ताकत दोगुनी हो जाएगी। जैसा आप सोचते हैं वैसा ही अगर आपका दोस्त सोचता है, जितना वेवलेंथ आपका है वैसा ही वेवलेंथ आपके दोस्त का है, जितना एम्पलीट्यूड आपका है उतना ही आपके दोस्त का है। तो दोनों की सोच मैच कर गई, तो दोनों एक साथ जब मिल गए तो रीइंफोर्समेंट होता है, और रीइंफोर्समेंट से एक का मैक्सिमा दूसरे का मैक्सिमा से मिलेगा और एक का मिनिमा दूसरे के मिनिमा से कॉन्साइड करेगा, और इस तरह से होने से इसे constructive interference कहते हैं, जो अभी हम लिखेंगे। और अगर अपोजिट में मैच कर गया तब तो उसको destructive interference कहते हैं। अपोजिट मैच कर गया, जो विचार आपका है उसके जस्ट उल्टा विचार आपके दोस्त का है, तो destructive interference कहलाता है। उसको क्या कहते हैं? Destructive interference. और आपके विचारों को उसके विचार कैंसिल कर देंगे, दोनों एक दूसरे को क्या कर देगा? कैंसिल कर देगा। आप जितना अच्छा काम करेंगे उतना ही वो गलत काम कर देगा, आप जितना प्लस करेंगे उतना ही वो माइनस कर देगा, आप जितना आगे बढ़ेंगे उतना ही वो आपको पीछे खींच देगा। तो आप कितना आगे बढ़ेंगे, आप जहाँ थे वहीं रह जाइएगा, ना आप आगे बढ़ पाइएगा ना आप पीछे जा पाइएगा। तो अगर मान लीजिए कि आप ऐसे चल रहे हैं और आपका यार ऐसे चल रहा है उल्टा, आप ऊपर तो वो नीचे, आप इरपुर तो वो बीरपुर, आ, वो, वो नीचे तो आप ऊपर, और वो ऊपर तो आप नीचे, जस्ट उल्टा चल रहा है। तो ये इसका इधर का ए, इसका ए और इसका ए, दोनों का ए बराबर है ना भाई, पहले ही लिख दिए हैं एम्पलीट्यूड बराबर है। तो ए ए कला कैंसिल कर देगा और कैंसिल करके जो है इसे बना देगा destructive interference, इसको कहते हैं। दोनों अगर अपोजिट पड़ गया तो destructive interference इसे कहा जाता है। अब हम लोग इसको लिखते हैं कि constructive interference और destructive interference किसको कहते हैं। देखिए, देखिए आप लोग नोट डाउन कर लिए हैं। अब जो है आप देखिए, ये former is known as constructive interference, वही चीज़ है। यहाँ फिगर के फॉर्म में देखिए, एक जो वेव है एक सॉलिड लाइन से जा रही है और एक डॉटेड लाइन से, और दोनों वेव का वेवलेंथ और एम्पलीट्यूड इक्वल है, तो दोनों का एम्पलीट्यूड इक्वल है और एक दूसरे पर इंटरफेयर कर गई। तो इस पहला वेव का मैक्सिमा और दूसरा वेव का मैक्सिमम एक के एक ही पर पड़ गया, पहला का मैक्सिमा और दूसरा का मैक्सिमा एक ही पर पड़ गया, ठीक। और फिर पहला का मिनिमा नीचे और दूसरा का मिनिमा भी उसी पे पड़ गया, ठीक है। तो दोनों वेव एक दूसरे पर मैक्सिमा और मिनिमा पड़ने से दोनों एक दूसरे को कंस्ट्रक्ट कर देगी, रीइंफोर्स कर देगी, एक दूसरे को जोड़ देगी, और इसीलिए ये कहलाएगा constructive interference, और वेव का एम्पलीट्यूड बढ़ जाएगा, वेव का एम्पलीट्यूड बढ़ जाएगा और ये कहलाएगा constructive interference. दोनों का पहला का मैक्सिमा पर दूसरे का मैक्सिमा आ जाए, पहले के मिनिमा पर दूसरे का मिनिमा आ जाए, तो मैक्सिमा मैक्सिमा दोनों को जोड़ के और एम्पलीट्यूड बड़ा हो जाएगा। देखिए बड़ा एम्पलीट्यूड हो गया, दो एम्पलीट्यूड जुड़ गया, बड़ा हो गया, ये भी मिनिमा में भी बड़ा हो गया। तो अब इस तरह वेव चलेगी और ऐसे में ये एक ब्राइट स्पॉट देता है, चमकीला स्पॉट देता है। और देखिए एल्जेब्रिक सम हो गया, यहाँ लिखे हैं ना एल्जेब्रिक सम हो जाएगा। तो ये वेव जो है क्या करेगी, ब्राइट स्पॉट देगी, यानी constructive interference जब होगा तो स्पॉट बनेगा जो स्क्रीन पर बनेगा, पीछे ग्रेटिंग के पीछे स्क्रीन लगा रहेगा, जो Diffraction ग्रेटिंग लगाया जाता है और उससे वेव्स को पास कराया जाता है। वेव्स जब उससे पास करके निकलेगी बाहर तो वो जो है अगर constructive interference करती है तो स्क्रीन पर एक ब्राइट स्पॉट दिखाई देगा, चमकीला स्पॉट दिखेगा, एक चिन्ह दिखेगा, ठीक है। तो ये ब्राइट स्पॉट आपको देखने को मिलेगा। किस केस में? constructive interference के केस में ब्राइट स्पॉट देखने को मिलता है, ठीक है। और इसमें रिजल्टेंट जो है एल्जेब्रिक सम हो जाता है, वहीं पर अपोजिट वाले में घट जाता है। अब देखिए इसमें क्या हुआ, waves in phase coincide reinforce, coincide and reinforce each other. जो फेज में है, इन फेज, इन फेज का मतलब जानते हैं, दो वेव सेम फेज में है, मतलब कि दोनों का मैक्सिमा मिनिमा कॉन्साइड कर रहा है, यही सेम फेज का मतलब है। एक वेव का मैक्सिमा दूसरे वेव के मैक्सिमा पर कॉन्साइड कर रहा है। आ, अगर अपोजिट फेज है, वेव्स आउट ऑफ फेज या अपोजिट ऑफ फेज, तो ऐसे में इंटरफेयर करेगी, एक दूसरे को इंटरफेयर करेगी, एक वेव दूसरे को इंटरफेयर। इंटरफेयर मतलब जानते हैं, इंटरफेयर करना मतलब कोई आदमी कोई काम कर रहा है तो उसको आप इंटरफेयर कर दिए, तो इसीलिए बना इंटरफेरेंस, ठीक है। एक आदमी कोई काम कर रहा है, आप इंटरफेयर कर दिए, लेकिन जो काम कर रहा है आप इंटरफेयर उसी काम के सपोर्ट में किए तो, तो काम की गति बढ़ जाएगी। और कहीं अपोजिट में इंटरफेयर कर दिए तो कहानी बिगड़ जाएगी, कहानी घट जाएगी, काम कम हो जाएगा, काम डैमेज हो जाएगा, ये चीज़ होगा, ठीक है। तो इसमें जब destructive interference होगा तो एक वेव का मैक्सिमा सॉलिड लाइन से मान लीजिए वेव वन चल रहा है, ये वेव वन है और डॉटेड लाइन से वेव टू चल रही है, तो वेव वन का जो मैक्सिमा है तो उस समय वेव टू का क्या है, मिनिमा है। और फिर ये वेव टू का जब मैक्सिमा है तो वेव वन का मिनिमा है। फिर दोनों यानी अपोजिट चल रही है, एक ईरपुर तो दूसरा बीरपुर, एक पूरब तो दूसरा पश्चिम, तो एक दूसरे के उल्टा चल रही हैं। तो उल्टा चल रही है, इसका मतलब अब सोचना पड़ेगा आपको कि इन दोनों का आखिर चलने का डायरेक्शन उल्टा कैसे है, उल्टा क्यों है, ठीक। तो ये दोनों का चलने का जब तरीका उल्टा है, एक जो है ऊपर तो दूसरा नीचे, ठीक, तो उल्टा है तो इसके एम्पलीट्यूड को इसका एम्पलीट्यूड क्या कर देगा, काट देगा, कैंसिल कर देगा। इसके एम्पलीट्यूड को इसका एम्पलीट्यूड कैंसिल कर देगा, काट देगा, ब्रेक कर देगा, जिससे कि कोई सिग्नल नहीं मिलेगा, नो सिग्नल एट ऑल।
कोई सिग्नल नहीं मिलेगा। जैसे उसमें कैसा सिग्नल मिलेगा, ब्राइट स्पॉट। जैसे पीछे फोटोग्राफिक प्लेट जब लगाएंगे और उस फोटोग्राफिक प्लेट पर जब constructive interference करके वेव जाके टकराएगी तो वहाँ उस पर कुछ जगहों पर bright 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 spot दिखेंगे। वे ब्राइट स्पॉट जो होंगे, जो दिखाई देंगे डिफरेंट डिफरेंट जगहों पर, वे ब्राइट स्पॉट जो होंगे, इससे पता चलता है कि ये constructive interference है। और जहाँ आपको सिग्नल नहीं मिले, जहाँ आपको ब्राइट स्पॉट नहीं मिले, जहाँ डार्क मिले, जहाँ डार्क स्पॉट मिले, ठीक है, वहाँ हम समझेंगे कि destructive interference हो रहा है। तो इस तरह constructive और destructive interference समझा जाता है। तो the interference forms the basis of the diffraction. तो जो आप Diffraction पढ़ने जा रहे हैं, जो अब आप Diffraction अब पढ़ेंगे, वो Diffraction का बेसिस इंटरफेरेंस ही है। इस Diffraction का बेसिस क्या है? इंटरफेरेंस। The interference forms the basis of diffraction. तो यही Diffraction पढ़ाने के लिए हमको इंटरफेरेंस बताना पड़ा कि आप समझो कि what is interference and how diffraction occurs. तो diffraction of light by the diffraction grating, diffraction grating के द्वारा Diffraction ऑफ लाइट होता है। ठीक, Diffraction ग्रेटिंग जो होती है वो ट्रांसपेरेंट होती है। जनरली, जनरली ट्रांसपेरेंट मीडियम को Diffraction ग्रेटिंग कहते हैं। जैसे कि ग्लास हो गया, वो ट्रांसपेरेंट मीडियम है। ट्रांसपेरेंट मीडियम का मतलब आप जानते हैं जिसमें आर पार दिख सके। तो ट्रांसपेरेंट मीडियम जो है वो जो है क्या करती है, ट्रांसपेरेंट मीडियम Diffraction ग्रेटिंग है, ठीक है ना। ट्रांसपेरेंट मीडियम Diffraction ग्रेटिंग होती है और उसी से हम लोग क्या करवाते हैं, लाइट या एक्सरे पास करवाते हैं, तो उससे हमें पता चलता है। ठीक है, नोट डाउन कर लिए आप। देखिए अब हम लोग एक केस लेते हैं जिसमें दो लाइट सोर्स हैं। ये है आपको Diffraction ग्रेटिंग, ये जो है ये क्या है, Diffraction ग्रेटिंग है, ग्रेटिंग, Diffraction ग्रेटिंग।
Diffraction grating, ठीक है। ये क्या है? Diffraction ग्रेटिंग है। और Diffraction ग्रेटिंग जो है ये है, इस पर दो लाइट मार रही हैं, दोनों लाइट में Diffraction ग्रेटिंग में पे मारने में डिस्टेंस कितना है? डी। दो लाइट के सोर्स, लेकिन दोनों का वेवलेंथ और एम्पलीट्यूड इक्वल है। दो लाइट का सोर्स याद है ना, दो लाइट का सोर्स है, दो emt wave है या दो एक्सरे है, और ये दोनों x ray same wavelength and same amplitude के एक ए पर हिट करती है और एक सी पर हिट करती है, ठीक। अब ए और सी से जो है वेवलेंथ निकल के जाता है, तो ए से एक वेवलेंथ निकल के यहाँ आके टकराता है स्क्रीन पर। कहाँ टकराता है? स्क्रीन पर टकराता है, ठीक है। अब सी से भी एक वेवलेंथ निकल के स्क्रीन पर जाके टकराता है। अब रही बात कि ये दोनों वेवलेंथ दोनों जा रहा है और एक ही जगह पर जाके टकराता है, तो अब दोनों जो है क्या है कि सेम डायरेक्शन में है, दोनों का मैक्सिमा मैक्सिमा टकराएगा, मिनिमा मिनिमा टकराएगा या नहीं, कंस्ट्रक्टिव बनेगा कि डिस्ट्रक्टिव बनेगा, ये काम कंस्ट्रक्टिव होगा या डिस्ट्रक्टिव होगा, इसका डिसीजन लेना है, ठीक है। तो अगर दोनों का मैक्सिमा मैक्सिमा से, ये ए का मैक्सिमा बी के मैक्सिमा से, ए का मिनिमा बी के मिनिमा से अगर मैच कर रहा है तो दोनों रीइंफोर्स करेगा, दोनों कंस्ट्रक्ट करेगा, दोनों constructive interference शो करेगा। और देखिए दोनों का मैक्सिमा टकरा रहा है एक ही जगह से, देख रहे हैं ना, दोनों का देखिए इसका भी ऊपर से आया है, इसका भी ऊपर से आया है, ठीक है, ऊपर से इसका भी आया है, ऊपर से इसका भी आया है, और एक ही जगह पे टकराया है। तो यहाँ constructive interference हुआ, और constructive interference के चलते कैसा स्पॉट दिखाई देगा? ब्राइट स्पॉट दिखाई देगा। कंस्ट्रक्टिव से ब्राइट स्पॉट दिखाई देगा फोटोग्राफिक स्क्रीन प्लेट पर। इसको फोटोग्राफिक भी कह सकते हैं। फोटोग्राफिक स्क्रीन पर या प्लेट पर ब्राइट स्पॉट दिखाई देगा, ठीक है।
तो ये चीज़ हुआ और ऐसा होता है इस केस में। तो a bright spot is observed when both the waves are in phase. दोनों वेव अब एक दूसरे के फेज में है। ये अलग बात है कि ये कितना वेव बना के गई है, ये वन, यहाँ तक एक वेव होता है, वन वेव, यहाँ टू वेव, यहाँ थ्री वेव, यहाँ फोर वेव और ये यहाँ फोर पॉइंट फाइव वेव। ऊपर वाला फोर पॉइंट फाइव वेव बनाया है, ठीक है ना। अब नीचे वाला देखिए, ये one wave, two wave, three wave, four wave, five wave और फाइव पॉइंट फाइव। नीचे वाला फाइव पॉइंट फाइव, एक वेव भले अधिक है लेकिन फिर भी देखिए ऊपर वाला फोर पॉइंट फाइव वेव दिखाई दे रहा है आपको फिगर के हिसाब से, और नीचे वाला फाइव पॉइंट फाइव वेव। एक वेव भले ही ज़्यादा है, एक लैम्डा भले ही ज़्यादा है, लेकिन दोनों का मैक्सिमा मैक्सिमा से और मिनिमा मिनिमा से अटैच हो रहा है, इसलिए ये constructive interference है। दोनों का मैक्सिमा एक दूसरे से अटैच हो रहा है, इसीलिए ये constructive interference है, ठीक है। तो दोनों सेम में मैच किया। अब इसी में अपोजिट करता तो destructive हो जाता। खैर अभी फिलहाल ये देख लिए तो ये both waves are in phase, एक ही फेज में है, फेज सेम है, भले एक आगे है, एक का वेव, वेव की संख्या फाइव पॉइंट फाइव है, एक के वेव की संख्या फोर पॉइंट फाइव है, ये अलग बात है, लेकिन फेज सेम फेज में है दोनों, यानी दोनों का मैक्सिमा मैक्सिमा से और मिनिमा मिनिमा से अटैच हो रहा है। The condition of is extra distance travel by one wave is an integral multiple of the wavelength. Wavelength का क्या होगा, इंटीग्रल मल्टीपुल होगा। दोनों का तो वेवलेंथ सेम है भाई, इसका भी वेवलेंथ लैम्डा है और इसका भी वेवलेंथ लैम्डा है, ठीक है ना। तो दोनों का तो वेवलेंथ शुरू से ही हम बता रहे हैं आपको क्या है, वेवलेंथ इक्वल है, तो ये केस होगा। अब आप क्या कीजिए कि ये एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दीजिए और राइट एंगल ट्रायंगल ले लीजिए ये, ठीक है ना, राइट एंगल ट्रायंगल ये वाला ले लीजिए, और इस ट्रायंगल में ये आपको क्या हो गया, थीटा, थीटा के सामने वाला ये क्या हो गया, परपेंडिकुलर, और ये हो गया हाइपोटेनस, ये क्या हुआ, हाइपोटेनस हो गया। तो ये जो है आप साइन थीटा का, का फॉर्मूला क्या होता है, sine theta is equal to क्या होता है, sine theta is equal to perpendicular by hypotenuse होता है ना, जानते हैं ना। तो परपेंडिकुलर बाई हाइपोटेनस, परपेंडिकुलर भैया कितना है, तो परपेंडिकुलर है बी सी, परपेंडिकुलर कितना है, बी सी, हाइपोटेनस है ए सी। अब ए सी का डिस्टेंस, ए सी का लेंथ डी के बराबर है, दोनों के बीच का डिस्टेंस, दोनों वेव के बीच का डिस्टेंस, ठीक है ना, सेपरेशन ऑफ द वेव, तो separation of the wave D है, तो बी सी बाई डी। तो अब बी सी इजकल टू क्या हो जाएगा, B C is equal to हो जाएगा D sine theta, D sine theta. और बी सी जो है कितना वेव अधिक है, हो सकता है दो वेव अधिक हो, एक वेव अधिक हो, तीन वेव अधिक हो, तो एक, एक लैम्डा का इंटीग्रल मल्टीपल होगा। बी सी क्या होगा, एक लैम्डा का जब होगा तो इंटीग्रल मल्टीपल होगा, या तो वन वेव आगे हो, टू वेव आगे हो, थ्री वेव आगे हो। फ्रैक्शनल हुआ तो ब्राइट स्पॉट नहीं दिखेगा, constructive interference नहीं होगा। तो बी सी इजकल टू क्या हो जाएगा, एन लैम्डा, तो N lambda is equal to D sine theta, N lambda is equal to क्या हो जाएगा, डी साइन थीटा। तो ये आ गया, जहां N is equal to where N is equal to zero one two three कुछ भी हो सकता है, लेकिन होल नंबर रखिएगा। जीरो भी हो सकता है, हो सकता है कि दोनों सेम ही हो, दोनों इसमें फोर पॉइंट फाइव था, इसमें भी फोर पॉइंट फाइव होता तो बराबर हो जाता, दोनों बराबर रहता तो एन का वैल्यू क्या हो जाता, जीरो हो जाता, एन का वैल्यू जीरो हो जाता, एक भी वेव आगे नहीं है, बराबर बराबर वेव चल रहा है। अगर एक वेव आगे है तो वन लैम्डा, ठीक है ना, यानी कि D sine theta equal to one lambda. अगर एक वेव आगे है इस केस में तो D sine theta equal to क्या आ जाएगा, वन लैम्डा। अगर दो वेव आगे होता तो टू लैम्डा, थ्री वेव आगे होता तो थ्री लैम्डा, तो D sine theta equal to N lambda फिलहाल आ गया, ठीक है। अब जो है आपको ये देखना है destructive interference यहाँ कैसे होता है। तो destructive interference भी ये आप कर सकते हैं, वो डार्क स्पॉट बनाएगा, ठीक है। ये दो लाइट का सोर्स है, ए सोर्स और सी सोर्स। मान लीजिए कि एक ए सोर्स है, ध्यान दीजिएगा, अब एक्स्ट्रा चीज़ बता रहे हैं इसी पे, इसी फिगर पे, ठीक है। ए सोर्स से एक लाइट आई और यहाँ टकराई, ठीक है, और सी सोर्स से भी एक लाइट आई और यहीं टकराई, ठीक। अब देखिए ए सोर्स से भी लाइट आई और सी सोर्स से भी लाइट आई, लेकिन ए सोर्स से जो लाइट आई इसमें अपोजिट चला होगा। मान लीजिए ऐसे ऐसे चल के आया, टकराया, ठीक। और ए सोर्स से जो लाइट आई वो इस तरह से आई, ऊपर से आई, यहाँ वाला नीचे से आई, ए वाला नीचे से आई और सी वाला ऊपर से आई। अपोजिट से अगर आती है, देख रहे हैं ना, तो डिस्ट्रक्टिव हो जाएगा। तो यहाँ डिस्ट्रक्शन हो जाएगा। ए वाला ऊपर से आई और सी वाला नीचे से आई तो यहाँ डिस्ट्रक्टिव हो जाएगा। और डिस्ट्रक्टिव के केस में डार्क स्पॉट बनेगा। कैसा स्पॉट बनेगा? डार्क स्पॉट, ठीक है। तो डार्क स्पॉट बनेगा, इसमें आपको कंस्ट्रक्शन नहीं होगा, constructive interference नहीं होगा, ये destructive interference है। ये ऊपर वाला किस इंटरफेरेंस का एग्जाम्पल है? constructive का, constructive interference, और ये है destructive interference, ठीक है ना, destructive interference. तो destructive interference में आपको डार्क स्पॉट दिखता है और constructive interference में आपको कैसा स्पॉट दिखता है? ब्राइट स्पॉट दिखता है। यही दोनों में बेसिक अंतर है। इसे भी आप लिख लेंगे और फिगर आप चाहें तो ये भी बना सकते हैं जो हम बाद में बनाए हैं। तो ये फिगर भी आप बनाइएगा डिस्ट्रक्टिव के लिए, इसमें भी वही यही फार्मूला लागू होगा। ये फार्मूला राइट डाउन कर लीजिए, लिख लीजिए और ये फिगर भी बना लीजिए, ठीक है। तो हम लोग आगे देखेंगे इसके बाद।